आज रीट का परिणाम आया है। केवल रीट में जो क्वालिफाई करने के लिए अंक कितने चाहिए होते हैं वो परिणाम निकला है, ये फाइनल रिजल्ट नहीं निकला है। तो किसी भी साथी के अगर जो अंक हैं वो उसके अनुकूल नहीं आए हैं और लगता है कि यार मेरा तो नहीं होगा, तो निराश नहीं होना है, हताश नहीं होना है। इस दिवाली को ये संकल्प लीजिए, एक उम्मीद का, फिर से एक उम्मीद का दिया जलाइए, एक उत्साह का दिया जलाइए और संकल्पित होकर लग जाइए। मंजिल जो है आपका इंतज़ार कर रही है, यूँ समझिए आप। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. प्रारंभ करते हैं हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास। क्लास संख्या है 15। इससे पहले 14 क्लास हमने देख लिए और भक्ति काल हमारा चल रहा है। और ये जो पुस्तक है बहुत ही बेहतरीन है, आपका बहुत ही तगड़ा जो बेस है जो ये बना देगी पुस्तक। 1st grade 2nd grade दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। प्रारंभ करते हैं। आज हम बात करेंगे मलिक मोहम्मद जायसी साहब की और समय है 16वीं शताब्दी। एक एक चीज़ जो मैं कहूँ वो नोट करते चलिएगा आप। जायसी हिंदी के सूफी काव्य परंपरा के बिल्कुल जोश व खरोश के साथ में, बिल्कुल जुनून के साथ में जुट जाइए। पुनः निराश होने की आवश्यकता नहीं है। यूँ समझिए कि इस दिवाली को जो दीप जलेगा ना, आपके जीवन के अंदर वो रोशनी रोशनी लाएगा। आज के बाद में जितनी भी परीक्षाएं होगी उनमें सब में आपके अनुकूल सकारात्मक परिणाम है जो आपको देखने को मिलेंगे। तो बिल्कुल मोटिवेट रहिए आप। जायसी हिंदी <coughs> जायसी हिंदी की क्या है, सूफी काव्य धारा के साधकों एवं कवियों के क्या है, सिरमौर है, प्रमुख कवि हैं यूँ कहिए। ये अमेठी के निकट जायस के रहने वाले थे और इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, जायसी कहा जाता है। किसके निकट? अमेठी के निकट जायस के रहने वाले थे, इसीलिए इसको इनको क्या कहा जाता है, जायसी कहा जाता है। ये प्रसिद्ध सूफी फ़कीर शेख मोहिंदी के या मोहिदी के शिष्य थे। तो गुरु का नाम क्या हो जाएगा, शेख मोहिदी। किनके? मलिक मोहम्मद जायसी के। जायसी अपने समय के सिद्ध फ़कीरों में गिने जाते थे। अमेठी के राजघराने में इनका बहुत बड़ा सम्मान था, बहुत रिस्पेक्ट किया करते थे इनके यहाँ पर। इनकी 3 रचनाएं उपलब्ध है, लिख लीजिए। मलिक मोहम्मद जायसी 16वीं शताब्दी लिख लिया होगा आपने हेडिंग, नीचे लिखिए एरो लगा के प्रमुख 3 रचनाएं, जिसमें अखरावट, आखिरी कलाम और पद्मावत। अखरावट, आखिरी कलाम और पद्मावत। कहते हैं कि एक नव उपलब्ध काव्य क्या, कन्हावत भी इनकी रचना है। एक नया काव्य और उपलब्ध हुआ है, मिला है, जिसका नाम क्या, कन्हावत, वो भी इनकी रचना है जो मानी जाती है। तो ये अखरावट, आखिरी कलाम और पद्मावत, ये कई बार पूछा गया है।
किंतु कनावत का जो पाठ है वो प्रमाणिक नहीं मिलता है। अखरावट में देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर चौपाइयों में सैद्धांतिक बातें कही गई है। एरो लगा के लिखिए, क्या लिखना है? अखरावट में एरो लगा के लिखना आपको। अखरावट में पूछ लिया जाए किस ग्रंथ में देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर जायसी ने चौपाइयाँ लिखी है, चौपाइयों में सैद्धांतिक बातें लिखी है, तो वो आपको जायसी नाम से अखरावट ध्यान में रखना है। तो अखरावट में देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर को क्या लेकर चौपाइयों में क्या सैद्धांतिक बातें कही है जायसी ने। वहीं आखिरी कलाम में ये भी लिखिए एरो लगा कि आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन है। ये भी सवाल कई बार पूछा गया, आखिरी कलाम में किसका वर्णन है? कयामत का। कलाम में क्या है? कयामत है, ठीक है। और कवि के यश का क्या है? आधार है। क्या? पद्मावत। कवि को जायसी साहब को ज़्यादा यश प्रसिद्धि किससे मिली? पद्मावत से मिली। इसकी रचना कवि ने 1520 ईस्वी 927 हिजरी संवत के आसपास की थी। कुछ लोग 27 को सैंतालीस पढ़कर इसका रचनाकाल के पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी के पक्ष में मानते हैं। सन नौ से सत्ताईस आहा कथा आरंभ बैन कवि कहा। तो इस कृति के संबंध में आचार्य शुक्ल ने लिखा कि जायसी की अक्षय कीर्ति का आधार है पद्मावत। जायसी की अक्षय कीर्ति का आधार है पद्मावत, ये कथन किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। एरो लगा के लिख लीजिए। आचार्य शुक्ल ने लिखा क्या? जायसी की अक्षय कीर्ति का आधार क्या है? पद्मावत है। आगे हम देखें इसमें तो ये आधार बताया है पद्मावत जायसी की अक्षय कीर्ति का, किसने? शुक्ल साहब ने। और जिसके पढ़ने से ये प्रकट होता है क्या <coughs> कि जायसी का हृदय कैसा कोमल और प्रेम की पीर से भरा हुआ था। क्या लोक पक्ष में, क्या आध्यात्म पक्ष में, दोनों और उसकी गूढ़ता, गंभीरता और सरसता विलक्षण दिखाई देती है किनकी? जायसी साहब की। ठीक है, आगे हम बात करें इसके विषय में तो पद्मावत, पद्मावत प्रेम की पीर की व्यंजना करने वाला विशद प्रबंध काव्य है। एरो लगा के लिख लीजिए। पद्मावत क्या है? प्रेम की पीर की व्यंजना करने वाला क्या विशद प्रबंध काव्य है। क्या है? एक प्रबंध काव्य जिसके अंदर प्रेम की पीर की व्यंजना बहुत व्यापकता लिए हुए देखने को मिलती है। यह दोहा चौपाई में निबद्ध मसनबी शैली में लिखा गया है। नोट कर लीजिए, यह दोहा चौपाई में निबद्ध मसनबी शैली में लिखा गया है। ठीक है, पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी का, जिसमें कवि ने अल्लाह, हजरत मोहम्मद, उनके चार मित्रों, शाह वक्त, शेरशाह सूरी और समसामयिक गुरु और पीरों की क्या है वंदना की है। पद्मावत की काव्य भूमिका विशद एवं उदात्त है। कवि ने प्रारंभ में ही प्रकट कर दिया है कि जीवन और जगत को देखने वाली उनकी दृष्टि व्यापक और परस्पर क्या है विरोध को आंकने वाली है। कवि अल्लाह को इस अल्लाह को इस विविधतामय सृष्टि का कर्ता कहता है, विविध प्राणियों, वस्तुओं, स्थितियों का परिगणन करता है, फिर उनमें परस्पर क्या करता है, विरोध देखता है। ठीक है। किने ऐसी नाग मुखई विष बसा, किने ऐसी मंत्र हरे जही डसा, किने ऐसी अमय जियन जही पाए, किने ऐसी विष जो मीचू ते ही खाए, और किने ऐसी अखी मीठी रस भरी, किने ऐसी करई बेली बहु फरी। इन पंक्तियों में जायसी वस्तुओं का परस्पर क्या विरोध देख रहे हैं, देख दिखा रहे हैं, और उनकी दृष्टि सामाजिक विषमता की ओर भी जाती है। देखो, किने ऐसी कोई भिखारी कही धनी, किने ऐसी संपत्ति विपत्ति पुण्य धनी, काहू भोग भुक्ति सुख सारा, और कहा काहू भूख भवन दुख भारा। तो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ये जायसी साहब की है। जायसी इन सबको अल्लाह का ही किया हुआ मानते हैं। पद्मावत की कथा चित्तौड़ के शासक किसकी, रतन सेन और सिंगल देश की राजकन्या पद्मिनी की प्रेम कहानी पर आधारित है। ठीक है, ये बात तो इसमें क्या कवि ने कौशलपूर्वक कल्पना और ऐतिहासिकता का मिश्रण कर दिया है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण और विजय ऐतिहासिक घटना है, इसका विवरण विवरण देखने को मिलता है। रतन सेन अपनी विवाहिता पत्नी को नागमती को छोड़कर पद्मिनी की खोज में योगी बनकर क्या निकल पड़ता है, ये इसमें वर्णन मिलता है। पद्मिनी से उसका विवाह होता है। राघव चेतन नामक पंडित पद्मिनी के रूप की प्रशंसा किससे कर देता है, अलाउद्दीन से करता है। ये चीज़ें पूछी जा सकती है। राघव चेतन नामक पंडित पद्मिनी से पद्मिनी के रूप की प्रशंसा किससे करता है, अलाउद्दीन से कर देता है। अलाउद्दीन छल से रतन सेन को पकड़ क्या ले जाता है, दिल्ली ले जाता है। गोरा बादल, उसके जो सेना प्रमुख सेनानायक गोरा बादल वीरतापूर्वक रतन सेन को क्या करते हैं, छुड़ा लेते हैं। बाद में रतन सेन एक अन्य राजा देवपाल से लड़ाई में क्या मारा जाता है, ऐसा प्रसंग मिलता है। पद्मिनी और नागमती राजा के शव को लेकर सती हो जाती है। अलाउद्दीन जब चित्तौड़ पहुंचता है तो उसे क्या मिलती है, राख मिलती है। जायसी ने इस प्रेम कथा को आधिकारिक एवं आनुषंगिक कथाओं के ताने बाने में बहुत सुंदर जतन से बांधा है। पद्मावत आद्यंत मानुष प्रेम अर्थात मानवीय प्रेम की महिमा व्यंजित करता है। हीरामन सुख शुरू से कहता है, हीरामन तोता, मानुष प्रेम भयउ बेखुंटी, नाई ते काह छार भरी मुठी। रचना के अंत में ये छार भरी फिर आती है। अलाउद्दीन पद्मिनी के सती होने के बाद चित्तौड़ पहुंचता है तो ये क्या राख ही मिलती है उसे, छार।
उठाई लीनी एक मुट्ठी, एक मुट्ठी में राख उठा लेता है, दीनी उड़ाई और उड़ा देता है, प्रीथमी झूठी। कवि ने कौशल से ये मार्मिक व्यंजना की जो पद्मिनी रतन सेन के लिए पारस रूप है, वही अलाउद्दीन जैसे के लिए क्या मुट्ठी भर धूल है। मध्यकालीन, इस पंक्ति को जरूर ध्यान में रखिएगा कि पद्मिनी रतन सेन के लिए पारस रूप में है तो वही अलाउद्दीन जैसे के लिए क्या है, मुट्ठी भर धूल के समान है। मध्यकालीन रोमांचक आख्यानों का कथानक प्राय बिखर जाता है, किंतु पद्मावत का कथानक क्या सुगठित है, बिल्कुल व्यवस्थित है। पद्मावत में नगर वर्णन, षड ऋतु वर्णन, बारहमासा नक्शिक वर्णन केवल रूढ़ी पालन के रूप में नहीं मिलता है। उसमें कवि की कल्पना सहृदयता के सहारे मार्मिक एवं करुण दृश्य विधान खड़ा करती है। पद्मावत में प्रकृति का प्रतीकात्मक उपयोग है, किंतु वह अपना स्वतंत्र <coughs> माफ कीजिए स्वतंत्र व्यक्तित्व भी रखती है। जायसी के नक्शिक वर्णन की विशेषता यह है कि वह मांसल होते हुए मनुष्य की पार्श्विक वृत्तियों को उत्तेजित नहीं करता है। देखिए, ये बहुत बड़ी विशेषता है, एक विशेषताओं के तौर पर पूछी जा सकती है कि जायसी के नख वर्ण नक्शिक वर्णन में आ, मतलब पूरे शरीर के वर्णन के अंदर, सौंदर्य के वर्णन के अंदर वह मांसल होते हुए भी, शारीरिक वर्णन मांसल होते हुए भी मनुष्य की जो पार्श्विक वृत्तियों को उनको उत्तेजित नहीं करता, इस प्रकार का नक्शिक वर्णन किया है, बल्कि एक रहस्य और करुणा के लोक में हमें ले जाता है। पद्मावत का नागमती के वीर वर्णन का प्रसंग अत्यंत मार्मिक है। इसमें सबसे जो मार्मिक प्रसंग आता है वो अगर पूछ लिया जाए तो नागमती के वीर का जो वर्णन है ना, यह प्रसंग सबसे मार्मिक देखने को मिलता है पद्मावत में। उसकी मार्मिकता का आधार है मध्यकालीन भारतीय नारी की क्या विवशता। एक और नारी का विवश, एक और नारी का विवश और पूर्ण आत्मसमर्पण, दूसरी ओर पुरुष द्वारा उसकी क्या उपेक्षा। नागमती की उपेक्षा करके क्या रतनसेन पद्मिनी के लिए व्याकुल हो जाता है, उसको प्राप्त करने के लिए चला जाता है। मार्मिकता का दूसरा कारण नागमती को लोक सामान्य भावभूमि पर स्थित करके उसके वीर्य का चित्रण करना है। वह रानी है, किंतु उसे जिस रूप में प्रस्तुत किया गया वह मध्यकालीन सामान्य वर्ग की नारी का रूप है, राजभवन में रहने वाली का नहीं। पूर्व नक्षत्र सिर ऊपर आवा, हाँ बिनु ना मंदिर को छावा, बरी से मगा झंकोरी झंकोरी, मोर दुई नैन चुवसी जसी कोरी। पद्मावत का रचनाकार लौकिक कथा का वर्णन कहीं कहीं इस प्रकार करता है कि अलौकिक पर परोक्ष सत्ता का अर्थ संकेतित हो जाता है, जैसे मान सरोदक खंड का, यहाँ का जो खंड है ये मान सरोवर खंड, यहाँ का वर्णन है कि सरवर तीर पद्मनी आई, इस लाइन को जरूर लिख लीजिएगा, ये पूछी जा सकती है। सरवर तीर पद्मनी आई, खोपी छोरी केस मुकलाई, शशि मुख अंग मले गिरिबासा, नागिन छिपी लीन चहु पासा, ओनई घटा परी जग जग छाहा, शशि के शरण लीन जगुना। तो पहली लाइन लिख लिया, सरवर तीर पद्मनी आई।
तो किसका है? जायसी साहब का पद्मावत से लिया गई पंक्ति है ये। ऐसे वर्णनों से पद्मावत क्या भरा पड़ा है। इस काव्य में पद्मिनी परम सत्ता की क्या है? प्रतीक है। इस काव्य में पद्मिनी क्या है? परम सत्ता की प्रतीक दर्शाई गई है। रत्नसेन साधक का और राघव चेतन शैतान का, लिख लीजिए। इस काव्य में एरो करके ये सवाल पूछे गए हैं, सेकंड ग्रेड में भी, फर्स्ट ग्रेड में भी, नेट में भी। इस काव्य में यानी पद्मावत में पद्मिनी किसका प्रतीक है? परम सत्ता का। रतनसेन किसका प्रतीक है? साधक का। और राघव चेतन किसका प्रतीक है? शैतान का। ठीक है, तीनों लिख लिए। कथा लौकिक धरातल पर चलने के साथ साथ लोकोत्तर अर्थ की भी क्या भूमि पर भी चलती है, इसलिए पद्मावत को प्रतीकात्मक काव्य कहा जाता है। पद्मावत को कौन सा काव्य कहा जाता है? प्रतीकात्मक काव्य कहा जाता है। प्रतीकों के माध्यम से यहाँ पर संवाद है जो बातचीत चलती है, कथा है जो आगे बढ़ती है। किंतु यह प्रतीकात्मकता क्या सर्वत्र देखने को नहीं मिलती है और इसमें लौकिक कथा रस में व्याघात है जो नहीं पड़ता। ठीक है मामला। पद्मावत में हठ योग, कुंडलिनी योग, रसायन साधना का पर्याप्त प्रभाव है। वैष्णव निरीहता और अहिंसा का भी संदेश देखने को मिलता है। हिंदू पौराणिक पात्रों का उल्लेख कहीं कहीं संस्कारी मानसिकता के अनुकूल नहीं है। इस्लाम के एक संप्रदाय की सूफी साधना को उसकी रचना की प्रेरणा ही है। इस प्रकार पद्मावत मध्य देश की प्राय सभी धार्मिक साधनाओं का रूप क्या करती है? प्रस्तुत करता है ये साहब यहाँ पर पद्मावत। पद्मावत विशुद्ध अवधि में रचित काव्य है, लिख लीजिए। पद्मावत किसमें लिखा गया? विशुद्ध अवधि में लिखा गया, विशुद्ध अवधि में लिखा गया है। इसमें रामचरितमानस की भांति अनेक क्षेत्र की भाषाओं का मेल नहीं है, इसलिए विशुद्ध अवधि का जो सहज और चलता रूप पद्मावत में मिलता है वो मानस में देखने को नहीं मिलता है। तो विशुद्ध अवधि में लिखी गई है पद्मावत। इसमें तत्सम शब्दों का प्रयोग भी बहुत कम या नहीं के बराबर है। जायसी का प्रिय अलंकार हेतुत्प्रेक्षा है, लिख लीजिए, पूछा जा सकता है जायसी का प्रिय अलंकार कौन सा? हेतुत्प्रेक्षा। जैसे पीयू सो कहू संदेशड़ा हे भोरा हे काग, ये भी लिख लीजिएगा, पूछा जा सकता है। इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा? ये हो जाएगा अलंकार। और किसकी पंक्ति है? पद्मावत की है। किसके द्वारा रचित? जायसी के द्वारा। पीयू सो कहू संदेशड़ा हे भोरा हे काग, सो धनी विरहे जरी मुई तेहिक धुआं हम लाग। जायसी के अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णों की विशेषता यह है कि वे वस्तु की अति, अतिरंजना नहीं करते, अतिशयोक्ति के द्वारा भाव सत्य का रूप खींचते हैं, इसलिए उनकी अतिशयोक्तियां भी क्या मार्मिक होती है। तो ये तो निपट गए अपने जायसी साहब। अब देखते हैं मंजन साहब को। मंजन इनके समय है सोलहवीं शताब्दी। तो मंजन ने 1545 ईस्वी में मधुमालती की रचना की। लिख लीजिए एरो लगा के, मंजन सोलहवीं शताब्दी, डैश लगा के लिख लीजिए मधुमालती। रचना कौन सी है? मधुमालती, पूछी गई कई बार। मैं से मधुमालती। मधुमालती नाम के अन्य रचनाओं का भी पता चलता है, लेकिन मंजन कृत जो मधुमालती है जायसी के पद्मावत के पाँच वर्ष बाद रची गई है। ठीक है, जायसी ने अपने पूर्ववर्ती सूफी प्रेमाख्यानक ग्रंथों का उल्लेख करते हुए जिस मधुमालती का नाम लिया है वह मंजन की रची हुई नहीं है। इस ग्रंथ में कनेश्वर नगर के राजा सूरजभान के पुत्र राजकुमार मनोहर का महारस नगर की राजकुमारी मधुमालती के साथ प्रेम और पारस्परिक वियोग की कथा है। इसमें इस प्रेम कथा के समानांतर प्रेमा और ताराचंद की भी कथा चलती है। किसकी? प्रेमा और ताराचंद की भी कथा देखने को मिलती है। मधुमालती में नायक को अप्सराएं उड़ाकर मधुमालती की चित्रसारी में पहुंचा देती है। वहीं नायक नायिका को देखता है, उन दोनों के बीच क्या प्रेम पनप जाता है। मंजन ने इस कथा में प्रेम का उच्च आदर्श सामने रखा और सूफी काव्यों में नायक की प्राय दो पत्नियां होती है। सूफी काव्यों में नायक की प्राय कितनी पत्नियां दिखाई जाती है? दो पत्नियां होती है। किंतु इसमें मनोहर अपने द्वारा उपकृत प्रेमा से बहन का संबंध स्थापित करता है। इसमें जन्म जन्मांतर के बीच प्रेम की अखंडता प्रकट की गई है। इस दृष्टि से इसमें भारतीय पुनर्जन्मवाद की बात की गई है। किसमें? जो मधुमालती है मंजन की, इसमें पुनर्जन्मवाद की बात है जो कही गई है। जबकि इस्लाम क्या करता है? पुनर्जन्म को नहीं मानता है। ठीक है मामला। लोक के वर्णन के द्वारा अलौकिक सत्ता का संकेत सभी सूफी काव्यों के समान इसमें पाया जाता है। जैसे देखत ही पहचान के तो ही एही रूप जही छदरियो मोही, ये लाइन लिख लीजिएगा आप। तो ये हमने जायसी साहब को देख लिया और मंजन साहब को मधुमालती केवल यही पूछा जाता है मुख्यतः यहाँ से, तो ठीक है। आगे के जो रचनाकार वगैरह हैं इनको हम अगले वीडियो में देखेंगे। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। और रीट के अंकों से हताश नहीं होना है। तो आप कुछ लोग आज थोड़ा सा सुस्त सुस्त होंगे तो आज ही अपन अठारह उन्नीस मिनट की क्लास देख क्लास ही करेंगे। आगे की क्लासेज अपनी ज़्यादातर कोशिश रहेगी आधे घंटे से ऊपर करने की। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।